नए संसद भवन को लेकर संग्राम मचा हुआ है। एक और जहां विपक्षी दल लगातार इसके बहिष्कार की बात कर रही है, तो वहीं चिराग पासवान ने दो पन्ने का एक पत्र नरेंद्र मोदी को लिखा है। नमस्कार, मैं हूं indra mohan, आप देख रहे हैं bihar tak. चिराग पासवान ने जो पत्र लिखा है इसमें दो बातें बहुत गौर करने वाली है। हालांकि चिराग पासवान को लेकर लगातार बिहार में ये कहा जा रहा है कि चिराग इस लोकसभा चुनाव में, यानी कि जो लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस का होने वाला है, उसमें वो एन डी ए के साथ गठबंधन में जाएंगे, यानी कि वो बी जे पी के सहयोगी दल की भूमिका में निभाएंगे। लेकिन अभी तक सीट शेयरिंग को लेकर कोई भी फैसला हो नहीं पाया है। खैर, इससे इतर बात फिलहाल चल रही नए संसद भवन पर सियासत की करते हैं। नए संसद भवन पर सियासत चल रही है और इसे लेकर अब चिराग पासवान ने जो अपना पत्र लिखा है उस पत्र में दो बातों का उन्होंने जिक्र किया है। चिराग पासवान ने यह लिखा है कि अफसोस की बात यह है कि तिरस्कार और बहिष्कार की यह पहली घटना नहीं है। पिछले नौ सालों में देखें तो इन विपक्षी दलों ने बार बार संसदीय प्रक्रियाओं, नियमों की अवमानना की है, सत्रों को बाधित किया है। इसके अलावा हमारे देश की वर्तमान राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के प्रति इनका दिखाया गया अनादर राजनीतिक मर्यादा के निम्नतर स्तर पर पहुंच गया है। उनकी उम्मीदवारी का घोर विरोध न केवल उनका अपमान था, बल्कि हमारे देश की अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों का सीधा अपमान हुआ। यह हम भूल नहीं सकते कि संसदीय लोकतंत्र के प्रति विपक्ष के इस व्यवहार तिरस्कार की जड़ें इतिहास में गहरी। इसके अलावा चिराग पासवान ने एक और बात लिखी है कि महोदय, आपके साथ रहते हुए आपसे अलग होकर भी मैंने और मेरी पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने जनहित में आपके द्वारा लिए गए हर फैसलों का मजबूती से साथ दिया है। नए संसद भवन का उद्घाटन यकीनन एक विकसित भारत की दिशा में आपके द्वारा उठाया गया मजबूत कदम है, जिसका मैं और मेरी पार्टी समर्थन करते हैं। चिराग पासवान के खत के अब कई मायने बताए जा रहे हैं। यहाँ से ये भी कहा जा रहा है कि जो चिराग पासवान अपनी सीट शेयरिंग को लेकर लगातार बातचीत कर रहे हैं, उसमें अब यह तय माना जाए कि चिराग का झुकाव बी जे पी की ओर है, यह बिल्कुल तय है, क्योंकि महागठबंधन में जे डी यू से उनकी बन नहीं। लेकिन फिलहाल इस सियासत पर, जो संसद भवन को लेकर सियासत चल रही है, उसे लेकर चिराग पासवान भी अब काफी मुखर हो गए।
ही नहीं चाहता। और जैसा मैंने कहा कि सकारात्मक राजनीति की तरफ हम लोग को अपना ध्यान केंद्रित करना चाहिए। मैं ये भी मानता हूं कि दोनों पक्षों के पास अपने मजबूत तर्क हैं अपनी अपनी बातों को रखने के लिए, पर आज जो निर्णय लिया गया है, और मैं अगर खासतौर पे अपनी बात करूं, because I am not in a position कि मैं कोई डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस कर सकूं, इसीलिए I would want to go कि जो हो रहा है मैं उसके साथ मैं जाना चाहूंगा। और यही मैं अपेक्षा मैं तमाम विपक्षी दलों से भी करता हूं कि सिर्फ नकारात्मक राजनीति या किसी का आपको विरोध करना है के लिए आप अपने अपने आप तर्क रखें, उससे बेहतर होगा कि उसकी पॉजिटिव साइड को देखा जाए और जो चीज़ हो रही है लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए और लोकतंत्र की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए, उसमें मुझे लगता है हर किसी को मिलकर अपना योगदान देना चाहिए।
और और कांग्रेस पार्टी सरकार की आलोचना कर रही है कि नौ सालों में कुछ नहीं हुआ।
आज जब हम लोग एक तरफ आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, पिचहत्तर साल आज़ादी को हुए हैं, मैं बिना इस बहस में गए हुए कि पिछले सत्तर सालों में क्या हुआ और इन आठ नौ सालों में क्या हुआ, बिना उस पर गए हुए मुझे लगता है हर किसी का देश को आगे बढ़ाने में एक अपना योगदान रहा है। और ख़ास तौर पर मौजूदा केंद्र सरकार को देखें, हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के योगदान को देखें, एक बात तो कोई नहीं झुटला सकता कि राष्ट्रीय ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जिस तरीके से भारत का मान सम्मान गौरव बढ़ा है, भाई ये देख के एक भारतीय को को गर्व तो होता ही है, गर्व से हम लोग का सीना फूलता है भाई जब हम देखते हैं कि किसी दूसरे देश का राष्ट्रीय अध्यक्ष, उनके प्रधानमंत्री हमारे प्रधानमंत्री का आशीर्वाद ले रहे हैं, दूसरे देशों के प्रधानमंत्री उनको बॉस बुलाते हैं, तो ये कहीं ना कहीं भारतीयों का आ, का मान बढ़ाता है, हम लोग का सम्मान बढ़ाता है। और अगर विकास की राह पर भी अगर देखा जाए तो पिछले नौ सालों में कम ज़्यादा ज़रूर आप डिबेट कर सकते हैं, बट मुझे लगता है कि विकास से जुड़ी हुई तमाम योजनाओं को जिस तरीके से धरातल पर आ, उतारा गया है वो ज़रूर हमारे देश को मजबूती से आगे लेकर गया है।
लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में अब एक साल रह गया है, लेकिन इसे देखते हुए आप कहें तो नए संसद भवन से लेकर बिहार में भी सियासत जारी है। लगातार वहां भी नेता विपक्षी दल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साध रहे हैं, उनके द्वारा संसद भवन के उद्घाटन पर सवाल उठा रहे हैं, तो बीजेपी वहीं बचाव कर रही है। और इस बीच अब चिराग पासवान ने खत लिखकर नरेंद्र मोदी के को इस पूरे मामले में साथ देने की बात कही है। आपको यह पूरी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा और बिहार की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए बिहार न्यूज़।